हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज का जो हमारा ये वीडियो है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है दोस्त, बहुत इम्पॉर्टेंट है। क्लास टेन के बच्चे जो बोर्ड का एग्ज़ाम दे रहे हैं उनके लिए तो ये रामबाण है। आपको मालूम होगा, नहीं मालूम होगा तो हम आपको बता रहे हैं, Cbse अपना sample paper लॉन्च कर दिए दोस्त। वो बता दी है कि हमारा क्वेश्चन का पैटर्न कैसा होगा, कैसा क्वेश्चन एग्ज़ाम में आने जा रहा है। प्रोबेबली फरवरी और मार्च में हमारा बोर्ड परीक्षा शुरू हो जाएगा दोस्त, मतलब फैब से स्टार्ट हो जाएगा। अब जिसका जो सब्जेक्ट है उसके हिसाब से उसका डेट शेड्यूल आपको मिल जाएगा। ये जो हमारा एग्ज़ाम होने वाला है दोस्त 2023 में, ये बहुत ही क्रूशियल होने जा रहा है। हर बार की तरह इस बार क्वेश्चन नहीं आ रहा है दोस्त। आप पिछली बार कोविड नाइन्टीन में देखे होंगे, एक बार तो एग्ज़ाम हुआ ही नहीं, दूसरी बार टर्म वन टर्म टू करके आया, बच्चों का रिजल्ट बहुत अच्छा नहीं था, कुछ बच्चों का ठीक, कुछ बच्चों का ख़राब, मतलब मिला जुला टाइप का रिजल्ट रहा। इस बार जो एग्ज़ाम का पैटर्न है दोस्त, इसमें बहुत ही अलग टाइप का शेड्यूल है। आज हम आपको साइंस का, ठीक है, साइंस का sample paper बताने जा रहे हैं, उसको एक्सप्लेन करने जा रहे हैं जो Cbse ने अपने वेबसाइट पर डाला हुआ है। ठीक है, इसमें क्वेश्चन का पैटर्न कैसा होगा दोस्त? क्वेश्चन का जो पैटर्न है इसमें 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ रहे हैं दोस्त। 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, फिर 2 नंबर वाले क्वेश्चन होंगे, फिर 3 नंबर वाले क्वेश्चन होंगे, ठीक है, फिर 4 नंबर वाले क्वेश्चन होंगे, जो कि लॉन्ग आंसर होगा। मतलब ऑब्जेक्टिव, शॉर्ट, मतलब वेरी शॉर्ट, फिर शॉर्ट, फिर लॉन्ग। उसके बाद केस स्टडी होगा दोस्त। केस स्टडी में 3 क्वेश्चन होगा और लॉन्ग क्वेश्चन भी 3 ही होंगे। जो हमारा शॉर्ट है वो 6 या 7 हो सकता है, वेरी शॉर्ट भी हमारा 7 से 8 हो सकता है दोस्त। ये डिपेंड करता है, मतलब टोटल लगभग 40 क्वेश्चंस के आसपास होंगे, 38, 39, 40, इट डिपेंड्स। ठीक है, अब क्या है जो बहुत ही ज़्यादा समझने वाली बात है, पूरा का पूरा जो क्वेश्चन जो आ रहा है दोस्त, हमारा एनसीईआरटी को पकड़ के चल रहा है। मतलब एनसीईआरटी आपको बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, बहुत ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। साथ ही साथ उसका जो एक्टिविटी है, हर चैप्टर में एक्टिविटी है, साइंस के हर चैप्टर में आपको एक्टिविटी मिल जाएगा, मैथ्स में मिलेगा, हर सब्जेक्ट में एक्टिविटीज है दिया हुआ है। तो जो एक्टिविटी है उसको आपको बहुत अच्छे से करना पड़ेगा।
इसमें क्वेश्चंस हम बार-बार बोलते आए हैं बच्चों को कि आप लोग ध्यान से पढ़ेंगे। चैप्टर जो है कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चन बहुत सारे आ रहे हैं, आप हर क्वेश्चन में देखेंगे, अभी आपको पता चल जाएगा क्वेश्चन किस तरह से आ रहा है, कितना कॉन्सेप्ट उसमें लग रहा है, कॉन्सेप्चुअलिटी कितनी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ये आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, जो हमारा वेरी शॉर्ट है उसको 30 से 50 शब्द में लिखना है दोस्त। 30 शब्द बोले तो अगर आप एक लाइन में 6 से 7 शब्द लिखते हैं तो 5 लाइन मैक्स टू मैक्स 6 लाइन लिखेंगे, that is more than enough. जो आपका शॉर्ट है 50 से 80 शब्द में है, मतलब 8 से 9 लाइन हो सकता है, 10 लाइन हो सकता है। जो आपका लॉन्ग है वो 120 शब्द के अंदर अंदर कोशिश करेंगे लिख देने का। जो केस बेस्ड है, जैसा क्वेश्चन होगा वैसा आपको आंसर देना है। अगर एक लाइन में आंसर हो रहा है तो एक लाइन में देंगे, दो लाइन में हो रहा है तो दो लाइन में देंगे, चार लाइन में हो रहा है तो चार लाइन में देंगे, जैसा क्वेश्चन वैसा आंसर। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्त, इस बार का जो क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन में दो तीन क्वेश्चन जुड़ा हुआ है, तो जो आपका नंबर है वो हर एक पार्ट पे अलग-अलग बटा हुआ है। जैसे अगर मान लेते हैं एक क्वेश्चन होता है, आप क्वेश्चन पढ़े होंगे एनसीईआरटी में या फिर कोई भी दूसरा जो हेल्प बुक आता है, अलग-अलग किताबों में आप देखे होंगे कि एक जो लॉन्ग क्वेश्चन होता है उसके साथ दो तीन छोटे-छोटे क्वेश्चंस जुड़े हुए होते हैं, तब एक लॉन्ग क्वेश्चन बनता है, या फिर शॉर्ट क्वेश्चन भी वैसा ही बनता है। तो क्वेश्चन का जो आंसर होगा, इस बार क्वेश्चन का जो आंसर होगा आपको हर एक पार्ट के लिए अलग-अलग नंबर एलोकेट किया हुआ है। जैसे मानते हैं तीन छोटे-छोटे क्वेश्चंस को मिलाकर एक लॉन्ग बनाया गया है, तो उसमें हर एक छोटे पार्ट के लिए अलग से नंबर एलोकेट किया गया है दोस्त, तब जाकर वो एक पूरा सेट क्वेश्चन का हमारा बनके तैयार हो रहा है। आपको करना क्या है, तैयारी बहुत ढंग से करनी है। अभी हम आपको स्क्रीन पे ले जा रहे हैं, दिखाते हैं क्वेश्चन कैसा आएगा, क्वेश्चंस का marking scheme कैसा है, कैसे नंबर्स को दिए जा रहे हैं। ये sample paper है और उसके साथ हम आपको उसका आंसर भी दे रहे हैं, आंसर की भी साथ में है दोस्त। आप ध्यान से देखेंगे, पहले आपको क्या करना है, पहले सारा क्वेश्चंस जो हम आपको दे रहे हैं खुद से सॉल्व करने का कोशिश करेंगे। आप खुद से सॉल्व कीजिए, उसके बाद आंसर की भी लास्ट में दिया हुआ है, आप आंसर की को भी देख सकते हैं, रेफर कर सकते हैं। कब? जब आप इस सेट को बना लें तब। पहले सेट को बना लीजिए और अपने आंसर्स को आंसर की के साथ मैच कराइए।
ठीक है, आपको खुद पता चल जाएगा कि मेरी तैयारी अभी कितनी है और कितनी अभी बाकी है, आपकी तैयारी का लेवल कितना है, ये आपको पता चल जाएगा। आपको सेल्फ एनालिसिस करना चाहिए, इंट्रोस्पेक्शन करना चाहिए कि हम अभी कहाँ पर हैं, मेरा लेवल अभी कितना है, कितना अभी बाकी है, मेरा टारगेट कितना है और हम अभी कहाँ तक पहुँचे हैं। ठीक है दोस्त, तो आपको बस ध्यान ये देना है, एनसीईआरटी को छोड़िए नहीं। पिछले वीडियो में दोस्त हम आपसे शेयर किए थे कि अगर हम लोग चाहें तो जनवरी तक पूरी एनसीईआरटी को कम से कम दो बार हम लोग ख़त्म कर सकते हैं। हम बार बार बोल रहे हैं एनसीईआरटी को जरूर ख़त्म करने की कोशिश कीजिए। अरे दो बार नहीं होगा, एक बार तो हो जाएगा ना। आप वो एक वीडियो देखिए, आपको समझ में आएगा एनसीईआरटी हम लोग कैसे ख़त्म कर सकते हैं। वो आपको बहुत हेल्प करेगा दोस्त, विश्वास मानिए, वो आपको बहुत हेल्प करेगा, आपको स्कोर करने में बहुत हेल्प करेगा। ठीक है, अगले वीडियो में हम आपको मिलेंगे दूसरे सब्जेक्ट, शायद मैथ्स का हम आपको sample paper के साथ मिलेंगे। अभी हम लोग क्या करेंगे दोस्त, अभी हम आपको स्क्रीन पे लिए चलते हैं, आप ध्यान से देखिएगा, प्रॉब्लम जरूर सॉल्व कीजिएगा। ठीक है, चलिए अब हम लोग स्क्रीन पे चलते हैं।
दोस्त, अब हम लोग स्क्रीन पे आ गए हैं। यहाँ पे हम लोग अब देखेंगे कि बोर्ड एग्ज़ाम में जो Cbse ने sample paper दिया हुआ है उसके बारे में हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि तकरीबन इसमें 39 क्वेश्चंस हैं जो पांच सेक्शंस में बटे हुए हैं। सारे क्वेश्चन कंपलसरी हैं, यानी कि आपको हर प्रश्न का उत्तर देना है, कोई क्वेश्चन आप छोड़ेंगे नहीं दोस्त। इसमें अगला जो बात लिखा हुआ है वो सेक्शन ए, जिसमें 20 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे। जैसा कि हम आपको अभी बताए थे कि इस बार के एग्ज़ाम में पहली बार ऐसा हो रहा है जिसमें 20 क्वेश्चंस पहली बार ऑब्जेक्टिव आने वाले हैं, जो एक एक नंबर के होंगे, जो एक नंबर कैरी करेंगे हर क्वेश्चन। सारा क्वेश्चन का आंसर देना कंपलसरी है। सेक्शन बी, जो जिसमें छः वेरी शॉर्ट क्वेश्चन होंगे जो दो नंबर के होंगे, इसका आंसर आपको कैसे लिखना है, 30 से 50 शब्दों में। मतलब आपको बहुत ज़्यादा नहीं लिखना है दोस्त। अगर दो नंबर का क्वेश्चन है तो आप दो से तीन लाइन लिख दिए, that is more than enough. और बहुत ज़्यादा अगर डिमांड कर रहा हो तो चार से पाँच line, that is more than enough है दोस्त, इससे ज़्यादा नहीं लिखना है। सेक्शन सी में क्या होगा, उसमें सात शॉर्ट टाइप आंसर क्वेश्चन होंगे। सात जो होंगे वो शॉर्ट टाइप होंगे, जो तीन नंबर के होंगे, जिसमें पचास से अस्सी शब्द, यानी कि मोटे तौर पे सात से दस लाइन आप लिखेंगे। ठीक है। सेक्शन डी, इसमें तीन लॉन्ग क्वेश्चन होंगे दोस्त, जो कि पाँच पाँच नंबर के होंगे, जो कि 80 से 120 शब्दों में आपको लिखना है। इस बार जो हुआ है कि लॉन्ग आंसर का जो संख्या है वो घट गया है दोस्त।
पहले तीन से ज़्यादा होता था बट अभी सिर्फ तीन होगा। सेक्शन ई में जो होंगे तीन सोर्स बेस्ड यानी केस बेस्ड क्वेश्चन होंगे दोस्त, जो कि चार नंबर के होंगे। इसमें सबसे अधिक जो ध्यान देने वाली बात है, ये आपका information based concept based question है। ये अगर आपका कॉन्सेप्ट बेहतर होता है तो आप अटेम्प्ट कर पाएंगे, ठीक है। ये हम लोग देख लेते हैं। अब थोड़ा क्वेश्चन का टाइप देख लेते हैं दोस्त, किस तरह का क्वेश्चन हमारा आ रहा है। आप सेक्शन ए में देखेंगे, इसमें से आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होगा यानी एमसीक्यू में होगा। चार प्रोबेबल ऑप्शंस दिए होंगे, जो नियरेस्ट जो सूटेबल आंसर होगा वही आपको देना है, जो नियरेस्ट सूटेबल आंसर होगा, ठीक है। जैसे the change in colour of the moist litmus paper in the given setup is due to. अब एक चीज़ देखिए, जो लिटमस पेपर का जो कलर होता है कैसे चेंज करता है, एसिड में चेंज करेगा, बेस में चेंज करेगा। आपका H प्लस जब एक कुछ आयन होगा सॉल्यूशन में उसमें चेंज करेगा। Presence of litmus which acts as indicator किस में चेंज करेगा दोस्त, तो आपका जिसमें H प्लस आयन होगा उसमें चेंज करेगा। क्यों? H प्लस आयन कब होता है दोस्त, जब वो एसिडिक सॉल्यूशन होता है तो उसमें H प्लस आयन बहुत ज़्यादा डिसोसिएट करेगा, मतलब जितना ज़्यादा एसिडिक होगा उतना ज़्यादा H प्लस आयन डिसोसिएट करेगा, ठीक है दोस्त। उसी तरह से अगला क्वेश्चन देखेंगे, इन द रिडॉक्स रिएक्शन, जैसे M N O two plus four H C L क्या बनेगा, M N C L two plus two H two O, ठीक है दोस्त। इसमें हमारा क्या होगा, कौन सा रिड्यूस करेगा, कौन सा ऑक्सीडाइज करेगा, हम लोग रिडॉक्स रिएक्शन में पढ़े थे दोस्त, ठीक है। क्या पढ़ते हैं उसमें, इसमें पढ़ेंगे M N O two is reduce to M N C L two, ये तो सही है दोस्त, ये तो होगा। H C L is oxidise to C L two, हाँ दोस्त ये सही लग रहा है, हाँ इसका आंसर बी होना चाहिए दोस्त। एम एन ओ टू तो रिड्यूस करेगा M N C L two में, और एच सी एल जो है वो ऑक्सीडाइज करेगा सी एल टू में, ठीक है। इस तरह से हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त। जैसे एक एक करके हम लोग अगर सारा क्वेश्चन देखेंगे, इसका आंसर भी आपको मिल जाएगा दोस्त, आंसर भी है सारा का। आपको क्वेश्चन ध्यान से देखना है, क्वेश्चन को समझना है दोस्त। इस बार का क्वेश्चन का पैटर्न थोड़ा बदल रहा है, आपका कॉन्सेप्ट का क्लियर होना बहुत इंपॉर्टेंट है। नॉर्मली जो हम लोग जैसे पढ़ते आ रहे हैं, अगर उस पैटर्न में पढ़ेंगे तो शायद सारा क्वेश्चन का हम लोग अटेंड ना कर पाएँ।
हम लोग को उतना अच्छा मार्क्स नहीं मिल पाएगा। तो करना क्या है, पूरे कॉन्सेप्ट वाइज पूरे के पूरे सिलेबस को पढ़ना है दोस्त, ताकि हम लोग मैक्सिमम स्कोर को गेन कर सकें। ठीक है, जैसे अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, एक आधा क्वेश्चन हम लोग हैंडल करेंगे दोस्त, और उसके बाद आप तो प्रैक्टिस करेंगे ही। जैसे with the reference of four gases C O two, C O, C L two, O two, which one of the option is in the table is correct, कौन सा सही है। जैसे सी ओ है, सी ओ टू है, सी ओ टू है, सी ओ है, जैसे एसिडिक ऑक्साइड है। Use in treatment of water, पानी का जो ट्रीटमेंट में कौन सा गैस इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। प्रोडक्शन ऑफ रिस्पायरेशन, रिस्पायरेशन में कौन सा प्रोडक्ट होता है। प्रोडक्शन ऑफ इनकम्प्लीट कंबशन, मतलब ये जब इनकम्प्लीट कंबशन होता है तो उसमें कौन सा चीज़ निकलता है, प्रोडक्ट क्या बनता है दोस्त। एसिडिक ऑक्साइड क्या हो सकता है, सी ओ टू हमारा हो सकता है। हम लोग वाटर ट्रीटमेंट के लिए क्लोरीन गैस का इस्तेमाल करते हैं। रिस्पायरेशन में प्रोडक्ट क्या होता है दोस्त, कार्बन डाइऑक्साइड होता है। प्रोडक्ट तो वही होता है ना दोस्त रिस्पायरेशन में, हम लोग तो ऑक्सीजन को यूज़ करते हैं ना ग्लूकोज को तोड़ने के लिए। और इनकम्प्लीट कंबशन होगा तो उसमें क्या निकलेगा, कार्बन मोनोऑक्साइड निकलेगा दोस्त। तो इस तरह से हम लोग देख लेंगे और उसके हिसाब से हमारा जो ऑप्शन है बी सही लगता है दोस्त। इस तरह से हम लोग सारा क्वेश्चन देख सकते हैं दोस्त। On placing a copper coil in a test tube containing green ferrous sulphate solution, it will be observed that the ferrous sulphate solution. अब क्या होगा इसमें, अगर आप देखेंगे तो इसमें क्या ऑप्शन होना चाहिए, एक बार आप देखिए, एक बार पढ़ के देखेंगे क्या लगता है इसमें। लगता है दोस्त अगर कॉपर कॉइन को एक टेस्ट ट्यूब में रखेंगे containing green ferrous sulphate solution, ठीक है, तो क्या होगा, ग्रीन विथ नो चेंज, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा दोस्त। क्यों नहीं परिवर्तन होगा? कॉपर हमारा कम रिएक्टिव है आयरन से, इसलिए कोई ज़्यादा परिवर्तन नहीं हो पाएगा। हम लोग अपना अगर रिएक्टिविटी सीरीज़ याद होगा तो हम लोग उसमें देखेंगे कॉपर जो है रिएक्टिव, रिएक्टिविटी सीरीज़ में बहुत नीचे है, आयरन बहुत ऊपर है दोस्त। अगर हम लोग को इस तरह का लॉजिक पता होगा तो हम लोग आंसर को ईजिली हैंडल कर सकते हैं दोस्त, ठीक है। तो इस तरह से हमारा क्वेश्चन, अ, बायो, फिजिक्स, केमिस्ट्री हर सेक्शन से क्वेश्चन है दोस्त। इसमें तकरीबन हमारा 20 जो है ऑब्जेक्टिव बेस्ड है। आप देख रहे होंगे कि सारा क्वेश्चन जो है सब केस बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा दिया जा रहा है दोस्त। इस बार Cbse ये चेक करना चाहती है बच्चे जो हैं आफ्टर कोविड नाइन्टीन बच्चे लोगों का जो पढ़ाई है वो केस बेस्ड ज़्यादा चेक किया जा रहा है दोस्त। पहले थियरी बेस्ड ज़्यादा होता था, लेकिन अब जो हो रहा है केस बेस्ड ज़्यादा क्वेश्चन है। आपको ढंग से पढ़ना पड़ेगा सब क्वेश्चन को अटैम्प्ट करते समय। आप यहाँ पर एक क्वेश्चन ये देख सकते हैं, a copper wire is held between the pole of a magnet. यहाँ पर देखेंगे कॉपर वायर को दो मैग्नेट के पोल के बीच में रखा गया है, तो क्या होगा इसमें?
मैग्नेट का एक नॉर्थ पोल है, एक साउथ पोल है, वायर को रखा गया है दोस्त। अब इसमें क्या होगा अगर इस पोजीशन में मैग्नेट रखी हुई हो और बीच में एक वायर को रखा गया हो? आप देखें ऑप्शन में क्या बोलता है कि the current in the wire can be reversed, the pole of the magnet can also be changed over. अब हम जानते हैं अगर उसका, अ, वायर के पोल को अगर, मैग्नेट के पोल को अगर हम लोग चेंज करेंगे तो करंट का डायरेक्शन भी बदलेगा दोस्त, ये तो हम लोग को पता ही है। In how many of the four direction shown can be force act on the wire, मतलब कितने डायरेक्शन में फोर्स इस पे काम कर पाएगा। अगर आपको ध्यान होगा तो दो डायरेक्शन होगा दोस्त। क्यों? अगर हम पोल को चेंज करेंगे एक बार, नॉर्थ और साउथ को इंटरचेंज कर देंगे तो फोर्स का डायरेक्शन दो ही बार चेंज होगा ना दोस्त। सिंपल आपको समझना है। अगर पोल को चेंज करेंगे, एक बार नॉर्थ रहेगा लेफ्ट साइड में, साउथ रहेगा राइट साइड में, तो एक बार फोर्स का डायरेक्शन होगा। अब एक बार राइट साइड में नॉर्थ पोल कर देंगे और लेफ्ट साइड में, अ, साउथ पोल कर देंगे तो फोर्स का डायरेक्शन बदल जाएगा दोस्त। यानी मैक्सिमम दो ही बार इसमें चेंज हो सकता है। तो ये हम लोग ध्यान देंगे दोस्त, ये हम लोग को ध्यान में होना चाहिए। अगला क्वेश्चन क्या बोलता है दोस्त, plastic insulation surrounds a wire having diameter D and length L as shown above. जैसे देखिए आप ये फिगर में एक सिलिंड्रिकल जो हमारे पास प्लास्टिक इंसुलेशन जो, अ, सिलिंड्रिकल फॉर्म में एक प्लास्टिक का ट्यूब है, मेटल कोर है, उसमें डाला, उसका डायमीटर डी दिया हुआ है। अब बोलते हैं इसका लेंथ एल है, तो क्या बोलता है, a decrease in the resistance of the wire would be produced by an increase in the, क्या होगा मतलब उसमें जो है कि decrease in the resistance of the wire would be produced by, कैसे प्रोड्यूस होगा, किसको बढ़ाने से रेसिस्टेंस हमारा घट रहा है। सिंपल समझने की कोशिश कीजिए। ये कहाँ वाला क्वेश्चन था, आपको अगर याद होगा तो हमारा रेसिस्टिविटी वाला सेक्शन में हम लोग को अगर याद होगा आपको तो पता चलेगा उसमें क्या क्या चीज़ ध्यान देना होता था। याद कीजिए क्या हो सकता था। अगर हम लोग डायमीटर को बढ़ाएंगे यानी कि वायर के थिकनेस को बढ़ाते हैं तो रेसिस्टेंस हमारा घटता था दोस्त, अगर आपको याद होगा तो। यानी कि ये क्या होता है, एरिया के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। अगर एरिया बढ़ेगा तो रेसिस्टेंस घट जाएगा, एरिया घटेगा तो रेसिस्टेंस बढ़ेगा। मतलब क्या होता है, तार की मोटाई का घटना और बढ़ना बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। ठीक है, हम लोग ऐसे समझ सकते हैं। अब देखिए जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्त आपका, यहाँ पर क्वेश्चन देखिए जो रीजनिंग बेस्ड क्वेश्चन है दोस्त। अगर आप टोटल देखेंगे तो आपका पूरे मार्क्स 80 क्वेश्चंस में तकरीबन घुमा फिरा के 25 से 30 नंबर का क्वेश्चन जो होगा वो रीजनिंग बेस्ड, केस बेस्ड एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है दोस्त। अभी तक आप क्वेश्चन देखे होंगे, ज़्यादातर एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन आ रहा है इस बार। यहाँ पर देखेंगे असर्शन लिखा हुआ है, मतलब क्या बोलता है, these consist of two statements, assertion and reason. A मतलब असर्शन हो गया, बी मतलब रीजन हो गया। मतलब एक बात लिखी हुई होगी, क्या उसका वो कारण हो सकता है, क्या उसका सही उत्तर हो सकता है। जैसे क्या इसका आंसर होगा, both A and R are true, मतलब असर्शन भी सही है, जो बात बोली गई है वो भी सही है, उसके लिए जो रीजन दिया गया है वो भी सही है। दूसरा में क्या बोलता है, A and R are true, दोनों सही है, जो बात बोली गई है वो भी सही है, जो रीजन दिया गया वो भी सही है, लेकिन R is not the correct explanation of A. R जो दिया गया है वो ए का करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। सी में क्या बोलता है, A is true but R is false. Assertion जो बोला गया बात है वो तो सही है, बट जो रीजन दिया गया है वो सही नहीं है। डी ऑप्शन क्या बोलता है, ए इज फॉल्स, ए गलत है लेकिन आर सही है, यानी कि जो कथन दिया गया है वो तो गलत होगा लेकिन जो रीजन दिया गया है रीजन सही होगा। अब देखिए इस तरह का क्वेश्चन जब आपको आएंगे ये आपको तंग करेगा दोस्त। बिना कॉन्सेप्ट के आप इस क्वेश्चन पे अटेम्प्ट नहीं करेंगे, अगर करते हैं तो हो सकता है सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है। तो आपको जब क्वेश्चन अटेम्प्ट करना होगा दोस्त बहुत ध्यान से करेंगे। जैसे एक दो एग्जाम्पल हम लोग देखने की कोशिश करेंगे इसमें। जैसे silver bromide decomposition is based in black and white photography. जो सिल्वर ब्रोमाइड का डिकम्पोजिशन मतलब जो टूटता है कैसे टूटेगा, is used in black and white photography. जब हम लोग जब फोटो क्लिक करते, पहले ज़माना में जब फोटो यूज़ किया जाता था, फोटो खींचा जाता था और ब्लैक एंड वाइट फोटो बनाया जाता था, उसमें सिल्वर ब्रोमाइड जो, अ, सॉल्यूशन है उसका यूज़ किया जाता था उसको निगेटिव को पॉजिटिव करने के लिए। उसका रीजन क्या दिया गया, light provides energy for this exothermic reaction. इसमें जो लाइट क्या करती है, इस एक्सोथर्मिक रिएक्शन, एक्सोथर्मिक रिएक्शन आपको पता है वैसा रिएक्शन जिसमें एनर्जी निकलती हो, ऐसा रिएक्शन जिसमें एनर्जी निकलती हो उसमें लाइट की जरूरत होती है, लाइट लगेगा तो उसमें एनर्जी निकलती है। यहां पर क्या बात सही लग रहा है दोस्त, ए तो सही है, एक मतलब जो एसर्शन है वो तो बिल्कुल सही लग रहा है दोस्त। क्यों? क्योंकि सिल्वर ब्रोमाइड का यूज किया ही जाता था पहले जमाना में निगेटिव को पॉजिटिव करने के लिए, जब हम लोग निगेटिव पॉजिटिव फोटो बनवाते थे तब की बात हो रही है दोस्त। लेकिन light provides energy for this exothermic reaction, यहाँ पर एक्सोथर्मिक रिएक्शन की बात कहाँ हो रही है, यहाँ तो सिर्फ फोटो को डेवलप करने की बात हो रही है। फोटो डेवलप होगा तो बात आंसर आएगी। यहाँ पर तो आपका सिर्फ ए सही लग रहा है दोस्त, मतलब एसर्शन सही लग रहा है लेकिन रीजन इसके लिए जो दिया गया है वो परफेक्ट नहीं लग रहा है। तो इसका हम लोग आंसर क्या मार सकते हैं दोस्त, सी मार सकते हैं, सी इसका आंसर हो सकता है दोस्त। ठीक है, इस तरह से हम लोग को समझना पड़ेगा और आंसर को देना पड़ेगा।
हम चूंकि सारा क्वेश्चंस को अटेम्प्ट नहीं कर रहे हैं दोस्त, इसमें हम सिर्फ कुछ क्वेश्चंस को आपको सिर्फ समझाने के लिए बता रहे हैं। क्लियर है? यहाँ देख लीजिए क्वेश्चंस जो हैं सेक्शन बी है, इसमें 21 से 26 तक का क्वेश्चन जो वेरी शॉर्ट है, आपको 4 से 5 लाइन से ज़्यादा आंसर नहीं लिखना है दोस्त, यानी 30 से 50 शब्दों के बीच में देना है। 30 शब्द मतलब एक अगर लाइन में अगर हम लोग 6-7 शब्द लिख पाते हैं तो 4 लाइन, 5 लाइन, 6 लाइन, मतलब इसी तरह का हम लोग आंसर लिखेंगे दोस्त। अभी देखिए क्वेश्चन भी देखिए, ये एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है दोस्त, ठीक है, ये एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है। आगे भी क्वेश्चन देखेंगे, सारा क्वेश्चन जो है हमारा इसमें अधिकांशतः जो है दोस्त वो एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है। इसमें हम लोग को ध्यान देना है कैसे हम लोग क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें। हमारे बुक्स में बहुत सारे बुक्स जो एनसीईआरटी बुक होती है उसमें एक्टिविटी बहुत सारा दिया हुआ है, आपको एक्टिविटी पे बहुत ध्यान देना है इस, इस बार। Cbse का सैंपल में देखिए एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन बहुत सारा है। यहाँ पर एक क्वेश्चन ये देखिए जो सेक्शन सी है 27 से 33, ये शॉर्ट आंसर है दोस्त, मतलब इसको 50 से 80 शब्द के बीच में लिखना है। ये 3 नंबर का क्वेश्चन होगा। जैसे यहाँ पर 27 नंबर क्वेश्चन आप देख लीजिए, फटाफट आपको समझ में आ जाएगा। ए प्लस बी सी क्या बनेगा, प्रोडक्ट क्या बनेगा, ए सी प्लस बी, मतलब ए यहाँ से बी को रिप्लेस कर दे रहा है, यानी डिस्प्लेस कर रहा है। ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है दोस्त, देख के ही समझ में आ रहा है बी अलग हो जा रहा है, यानी कि ए सी मिल गया और बी अलग हो गया, यानी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। ए बी और सी डी कर रहा है तो यहाँ ए सी बन रहा है और बी डी बन रहा है, यानी ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है दोस्त। आपको इसको लिखना है और इसमें एक केमिकल रिएक्शन भी आपको डालना है इसमें। अगला जो क्वेश्चन देख रहा है क्वेश्चन नंबर 28 में देखिए, यहाँ पर आपको लिख रहा है कि इसमें कौन सा प्रोसेस होकर होगा, कैथोड पे क्या बनेगा, एनोड पे क्या बन रहा है। जब भी इस तरह का होगा तो याद रखिएगा, जब भी किसी चीज़ का इलेक्ट्रोलिसिस होता है दोस्त, इलेक्ट्रोलिसिस में याद रखिएगा अगर जो प्रोडक्ट बन रहा है उसमें आपको यह ध्यान देना है कि वो निगेटिव या पॉजिटिव किस तरह का कंटेंट है। अगर वो निगेटिव आयन है कि पॉजिटिव आयन है, एनायन है कि कैटायन है, किस तरह का है। तो अब उसके हिसाब से आपको ये समझना है कि जो हम इलेक्ट्रोलिसिस में जो एनोड का यूज़ किए हैं, कैथोड का यूज़ किए हैं, जो इलेक्ट्रोड जो हम लोग बनाते हैं, उसमें आपको ध्यान देना है। अगर कोई निगेटिव आयन वाला प्रोडक्ट है तो वो एनोड पे जाएगा, और जो पॉजिटिव आयन वाला कोई प्रोडक्ट है तो वो हमारा कैथोड पे जाएगा। अल्टरनेट कर दीजिएगा, यहाँ का प्लस उधर का माइनस, और यहाँ का माइनस वहाँ का प्लस। जैसे यहाँ पर आपका क्या बन जाएगा दोस्त, अगर आपको थोड़ा सा भी ध्यान देंगे तो एनोड पे क्लोरीन चला जाएगा और कैथोड पे हाइड्रोजन चला जाएगा। ध्यान से देखिएगा, आपको अपने आप समझ में आने लगेगा दोस्त।
ठीक है, इस तरह से हम लोग यहाँ पर क्वेश्चन देखेंगे। अब यहाँ पर आपका सेक्शन डी आता है दोस्त। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 32, ये देखिए एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है, जिसके हम बार बार जिक्र कर रहे हैं दोस्त। अपने एनसीईआरटी बुक का एक्टिविटी जितना भी दिया हुआ हो उसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ये बहुत हेल्प करेगा आपको क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करते वक्त और आपका मैक्सिमम स्कोर आप गेन कर सकते हैं। सेक्शन जो डी है इसमें लॉन्ग आंसर है दोस्त, आपको बताए थे इस बार तीन ही लॉन्ग आंसर आ रहा है। ठीक है, उसमें भी देखिएगा कैसा क्वेश्चन है, आपको एबीसी करके क्वेश्चन है और करके क्वेश्चन है, इसमें आपको ऑप्शन मिला हुआ है, आप या तो पहले वाला बना सकते हैं या तो और के बाद वाला बना सकते हैं। जितना भी आपको जो बड़ा बड़ा क्वेश्चन है उसमें आपको और करके ऑप्शन मिला हुआ है, इधर you can choose the upper one other lower one. ठीक है, 35 में भी वैसे देखेंगे, ऊपर में आपका दो क्वेश्चन दिया हुआ है, नीचे में भी दो क्वेश्चन दिया हुआ है दोस्त, आप और करके दोनों में से कोई भी चूज कर सकते हैं। अब ये देखिए एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन फिर से आ गया आपका। 36 को नंबर क्वेश्चन में आप देखेंगे इस तरह का एक डायग्राम बनाया हुआ है, ये घर का फोटो है, आप देख के आपको समझ में आ रहा होगा घर में वायरिंग की गई है और इस वायरिंग में आपको समझना क्या है, देखिए लिखा हुआ है this is a system schematic diagram of a household circuit. इसमें हाउस होल्ड सर्किट का दिया हुआ है, इसमें बताया हुआ है कि कितना सारा हमारा यूज किया हम लोग जो रेसिस्टेंस यूज कर रहे हैं, रेसिस्टेंस मतलब क्या, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस जो यूज़ कर रहे हैं उसमें कितना वोल्टेज सप्लाई हो रहा है, कितना एम्पियर करंट सप्लाई हो रहा है। अब उसके बाद फिर एक क्वेश्चन दिया हुआ है दोस्त, उसके हिसाब से इसको फिर हैंडल करना है। क्वेश्चन नंबर ई, ये देखिए ध्यान से देखिए, ये लिखा हुआ है are case based data based question with two to three short sub parts, मतलब हर क्वेश्चन में दो तीन छोटे छोटे हिस्से डले हुए होंगे। आपका उस जो पैसेज टाइप का केस टाइप का जो क्वेश्चन दिया हुआ होगा उसी में से चुनकर आपको बनाना है। क्लियर है? यहां पर आप देखिए 38 नंबर 39 नंबर क्वेश्चन, ये सब केस बेस्ड क्वेश्चन है दोस्त। इस तरह का केस आएगा उसके बाद आप इसको हैंडल कर पाएंगे। तो इसमें आपको करना क्या है, पूरे चीज़ को बहुत ही ध्यान से आपको देखना होगा, ध्यान से पढ़ना होगा दोस्त। कम से कम एनसीईआरटी का पूरा बढ़िया से आपको पढ़ना पड़ेगा, तैयारी करना पड़ेगा। हम आपको पिछली वीडियो में बताए हुए हैं कि आप एनसीईआरटी को ये अभी तक दो बार कैसे कंप्लीट कर सकते हैं। हमारा जो पिछला वीडियो रहा है उसमें आप ध्यान से देखेंगे कैसे हम लोग पढ़ेंगे कि एनसीईआरटी हम लोगों का दो बार ख़त्म हो जाएगा दोस्त आने वाले जनवरी तक। आप ध्यान से पढ़ेंगे, हमको लगता है कि आपका बहुत बेहतरीन तैयारी हो सकता है दोस्त। क्वेश्चन देखें यहाँ पर आकर और तक में ख़त्म होता है।
ठीक है दोस्त।
अब हम लोग का दोस्त यहाँ पर आंसर का पूरा पेज डाला हुआ है। आप क्या करेंगे, सबसे पहले खुद से बनाएंगे इस पूरे क्वेश्चंस को, उसके बाद अपने बनाए हुए क्वेश्चंस को इस आंसर से मैच कराएंगे। आपका प्रैक्टिस हो जाएगा, पूरा एक सैंपल बन जाएगा। पूरे तीन घंटा के अंदर बनाने की कोशिश कीजिएगा। एक बार बन जाए फिर आंसर मिलाइएगा, ताकि आपको इस बात का एहसास हो जाए कि मेरा इतने देर में कितना क्वेश्चन बन रहा है दोस्त। ठीक है, थैंक यू।